दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का DR Education के इस यूट्यूब चैनल पर। देखिए दोस्तों, कल जितने भी कैंडिडेट्स जिन्होंने DSSSB Fire Operator का रिजल्ट देखना चाहा लेकिन वो देख नहीं पाए अपने जो Marks कितने उन्होंने अटेम्प्ट किए हैं, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको डिटेल से बताऊंगा कि कैसे आप ऑफिशियल वेबसाइट पे अपने Marks देख सकते हैं। ठीक है, जो आपने Marks अचीव किए हैं वो आराम से देख सकते हैं। बस एक छोटी सी ट्रिक लगानी है, क्या लगानी है वो यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ। देखिए, जैसे ये ऑफिशियल पेज आप ओपन करते हो अपने मोबाइल में या लैपटॉप में, किसी भी आप ओपन कर सकते हो। ठीक है, उसके बाद देखो ये link for online application registration system जो OARS वाला ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। जो ये पेज निकल करके आएगा, आपको दिख रहा है ना ये पेज, यहाँ पे आप अपने मोबाइल में या किसी भी ब्राउज़र में ये जो ऑफिशियल वेबसाइट है DSSSB online dot N I C dot in, ये आपको फिल कर देनी, तो ये पेज निकल करके आता है। उसके बाद जैसे क्लिक टू साइन इन पे कर रहे थे क्लिक, ठीक है ना, तो यहाँ पे आपको प्रॉब्लम क्या हो रही थी उस टाइम पे कि आप व्यू रिजल्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर रहे थे तो वही पेज निकल के आ रहा था। वो सभी मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको क्या क्या करना है। देखो यहाँ पे मेरे पास एक कैंडिडेट की डेट ऑफ बर्थ है, आपको ये डिटेल तो फिल करनी पड़ेगी ना, तो यहाँ पे मेरे पास आप, आपको अपनी जो डिटेल है वो फिल कर देनी है, जिस भी कैंडिडेट ने फायर ऑपरेटर का एग्जाम दिया था। ठीक है, तो यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है, फिर आपको अपना जो टेंथ का रोल नंबर है वो फिल करना है। उसके बाद टेंथ कब आपने पास की वो फिल कर देनी है यहाँ पे। उसके बाद जो आप, आपका पासवर्ड है वो यहाँ पे फिल कर देना है। जैसे मैं यहाँ पे इस कैंडिडेट का जो पासवर्ड है वो फिल कर रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, ये जो कैप्चा दिख रहा है इसको फिल कर देना है, जो इस कैप्चे में जो नंबर दिया है, जैसे आठ सौ छत्तीस चार सौ एक, आठ सौ छत्तीस चार सौ एक। और ये ट्रिक बिल्कुल प्रॉपरली काम करेगी, आप टेंशन मत लीजिए, आपकी टेंशन दूर होने वाली है। देखो ये पेज निकल के आएगा अब साइन इन करते ही, तो यहाँ पे जैसे व्यू रिजल्ट पे कर रहा हूँ तो बिल्कुल वैसा का वैसे दोबारा निकल के आ रहा है। यही तो प्रॉब्लम आ रही थी कल से। अभी आपको चेंज क्या करना है, देखो सबसे पहले तो आप अगर इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। ठीक है, देखो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पे देखिए जो ये ऊपर URL दिख रहा है, इसमें यहाँ पे DSSSB online dot N I C dot in slash के बाद अपडेट मोबाइल लिखा हुआ है। ठीक है ना, अपडेट मोबाइल को आपको मोबाइल जो अपडेट मोबाइल लिखा हुआ है उसको आपको कैंसिल कर देना है ऐसे, ठीक है ना, करेक्शन करना है इसमें। और यहाँ पे लिखना क्या है, व्यू Marks, ठीक है ना, वी आई ई डब्ल्यू, उसके बाद M A R K S, view marks, और बाकी ऐसा कैसा रहने देना है, डॉट लगाना है उसके बाद view marks dot A S P X, उसके बाद एंटर कर देना है। जैसे एंटर कर दोगे उसके बाद तो आपके पास ये निकल के आ जाएगा सिलेक्ट एग्जाम। उसके बाद आपको टीयर सेकंड वाले एग्जाम पे, यानी batch wise exam second tier PET skill test online exam, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक कर दोगे उसके बाद ये कर्सर घूमने लग गया। देखो इसमें टाइम तो लग रहा है, केवल एक मिनट का टाइम भी मैं ज़्यादा बता रहा हूँ लगेगा, लेकिन आपका जो Marks आपने जो अचीव किए हैं वो यहाँ पे आपको शो हो जाएंगे। देखो अभी शो होने वाले हैं, बस थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि मैं आपको लाइव सेशन करके नहीं दिखा सकता था, क्योंकि इसमें गड़बड़ आ सकती थी, लेकिन मैंने कोई एडिटिंग इस वीडियो में नहीं की है, ठीक है। बिल्कुल आप प्रॉपरली किसी भी मोबाइल से या अपने लैपटॉप से देख सकते हैं। और मैं तो कहता हूँ कि लैपटॉप से या किसी साइबर कैफ़े पे जाके ये जुगाड़ अगर आप करवाते हो, मोबाइल से भी हो जाएगा, डेफिनेटली होता है, मैंने करके देखा है। अगर आप बोलोगे तो मोबाइल से भी एक वीडियो बना करके आपके सामने लेकर के आऊँगा, बिल्कुल लाइव, ठीक है। आप देखिए अभी हो रहा है ये, लेकिन टाइम लगेगा, एक मिनट तो लगेगा ही लगेगा डेफिनेटली, ठीक है। क्या पता एक मिनट से कम लगे क्योंकि मैंने टाइम नोट नहीं किया है, लेकिन रिजल्ट ज़रूर दिखेगा आपको स्क्रीन पे बिल्कुल। और मैं कंटिन्यूसली इसलिए बोल रहा हूँ यहाँ पे क्योंकि आप सोचोगे कि एडिटिंग की है। देखो ये यहाँ पे खुल के आ गया है, ये बिल्कुल इस कैंडिडेट के जो नंबर है Marks ऑब्टेन, ये देखिए यहाँ पे forty nine point nine seven, और ये जर्नल में काउंट हो रहा था, तो ये अभी ड्राइविंग टेस्ट के लिए अपीयर नहीं होने वाले क्योंकि इन्होंने जो मिनिमम कट ऑफ थी इसको क्लियर नहीं किया। 80 Marks इनको अचीव करने थे लेकिन इन्होंने 80 Marks अचीव नहीं किए, ठीक है दोस्तों। तो ये आप यहाँ पे अपना जो जुगाड़ है लगा सकते हैं और यहाँ पे आप अपना जो Marks आपने ऑब्टेन किए हैं वो देख सकते हैं बिल्कुल। अभी मैं इसलिए ही सुबह देखो मेरे लैपटॉप में टाइम हो रहा है पाँच बज के चौवन मिनट, मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ इस टाइम पे, और अभी मैं बिल्कुल यानी 10-15 मिनट में आपके पास वीडियो आ जाएगी, तो जल्दी से जल्दी मैं कर रहा हूँ इसको फटाफट से कि आप लोगों तक ये वीडियो पहुँच पाए। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कर देना। Thank you so much.